नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में वीवो X60 वर्सस सामसंग गालेक्सी S21 FE 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो X60 में 6.28 इंच जबकी S21 FE 5G में 6.13 इंच की लेंथ मिलती है जोकी X60 से कम है Width की बात करे तो X60 में 2.95 इंच जबकी S21FE 5G में 2.93 इंच की Width मिलती है जोकी X60 से कम है बात करे थिकनेस की तो X60 में 0.29 इंच जबकी S21FE 5G में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी X60 से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो X60 में 176 g जबकि S21 FE 5G में 177 g का वेट देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कुमपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो X60 में AMOLED जबकि S21 FE 5G में Dynamic AMOLED की डिस्प्ले मिलती है आस्पेक्ट रेशियो X60 में 19.8 रेशियो 9 जबकि S21 FE 5G में 19.5 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो X60 में 6.56 इंचर्स जबकि S21 FE 5G में 6.4 इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन X60 में 1080 by 2376 और S21 FE 5G में 1080 by 2340 मिलता है स्क्रीन टू बॉडी रेशियो X60 में 86.8 प्रतिशत जबकि S21 FE 5G में 86.49 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI डेंसिटी की तो X60 में 398 पिक्सेल प्रति इंच जबकि S21 FE 5G में 403 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेश्टाएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो X60 में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है और S21 FE 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और S21 FE 5G की बात करें तो उसमें 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें, front camera यानी की selfie camera की तो दोनों phone में, single camera देखने को मिलता है, जिसमें की 4 different features मिलते हैं अईचिए अब बात करते हैं hardware के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहले CPU जोकी speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है, उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो, X60 में Adreno 650 जबकी S21 FE 5G में Mali G78 MP14 मिलता है। चिप सेट की बात करें तो, X60 में Qualcomm Snapdragon 870 और S21 FE 5G में Samsung Exynos 2100 मिलता है। बात करें RAM की तो, X60 में 2 Variant देखने को मिलता है। जिसमें 8 GB 12 GB की RAM मिलती है जबकी S21 FE 5G में 2 Variant देखने को मिलता है। जिसमें 8 GB 8 GB RAM मिल जाती है। बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो दोनु फोन में सेम ही दो variant देखने को मिलता है और दोनों फोन में सेम ही 128 GB, 256 GB की storage मिलती है expandable memory दोनों फोन में नहीं है Operating System की बात करे तो X60 में Android V11 जबकी S21 FE 5G में Android V12 देखने को मिलती है Battery X60 में 4300 mAh जबकी S21 FE 5G में 4500 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है Colors की बात करे तो X60 में 2 colors जबकी S21 FE 5G में 4 colors option मिलते है Sub Information देखने के बाद बात करे price की तो X60 में 2 variant देखने को मिलते है जो की 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 37,980 रूपीज 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 49,990 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करे S21 FE 5G की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते है जो की 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 54,990 रूपीज 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 58,990 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Vivo X60 में 4 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करे Samsung Galaxy S21 FE 5G की तो उसमें 8 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो Display में S21 FE 5G आगे है Main Camera में X60 आगे है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Apple iPhone 12 है दूसरा Realme X7 Pro है तीसरा OnePlus 9 Pro है और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Google Pixel 6 5G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना